बच्चों नमस्ते, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में। तो देखो बच्चों, हम लोगों ने स्टार्ट किया है हमारे इस चैप्टर नंबर 12 को और इसमें हमारा लेक्चर नंबर 1 पहले ही कंप्लीट हो चुका है। ये है लेक्चर नंबर 2। तो आप लोगों को बताऊँ कि फर्स्ट लेक्चर में हमने क्या-क्या स्टडी किया था। तो हमने tourism के बारे में जाना था कि tourism क्या होता है और अगर आप tourism पे जा रहे हो तो कौन-कौन सी चीज़ें आपको कैरी करनी चाहिए वो भी हमने देखा था। इसके अलावा हमने, अ, दो टाइप के tourism की भी बात की थी, जैसे कि डोमेस्टिक tourism क्या होता है और इंटरनेशनल tourism क्या होता है, ये भी मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है। अब चलो हम आगे चलते हैं और जो भी अलग-अलग टाइप्स के आगे मतलब tourism है उनको हम जरा यहाँ पर चर्चा करते हैं, ठीक है। जैसे मैं आप लोगों को बताऊँ तो एक हमारा होता है एग्रो tourism, इसके अलावा इको tourism होता है, फिर सिनेमा tourism होता है, है ना। तो ये अलग-अलग फॉर्म्स हैं tourism के, तो इनको हम यहाँ पर समझने वाले हैं और ये भी हम देखेंगे कि किस प्रकार से ये जो tourism है ना वो हमारे इकोनॉमी में अपना योगदान देता है, राइट। ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए फटाक से इसको शुरू करते हैं और इसको ख़त्म भी कर लेते हैं, क्योंकि इसके बाद ये आपका चैप्टर नंबर 12 लास्ट चैप्टर है, इसके बाद आपका क्लास नाइन्थ का geography हो जाएगा मेरी तरफ से कंप्लीट, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखो अलग-अलग फॉर्म्स के मतलब अलग-अलग फॉर्म्स जो है tourism के वो डेवलप हुए हैं प्यारे बच्चों, है ना। जिसमें से एक क्या है, एक है हमारा इको tourism, राइट। अब ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये क्यों मतलब क्यों आया ये, जैसे कोई भी चीज़ है तो वो क्यों डेवलप की जाती है, क्योंकि उसकी ज़रूरत महसूस होती है तब जाके उस चीज़ को डेवलप किया जाता है, है ना। जैसे मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के लिए बताऊँ, अब ये लाइट का ही ले लेते हैं, तो लाइट को क्यों बनाया गया, क्योंकि प्रकाश चाहिए था, इसीलिए जो वैज्ञानिक थे उन्होंने लाइट का आविष्कार किया, उसको इन्वेंट किया, राइट। ठीक उसी प्रकार से कोई भी जो कॉन्सेप्ट है ना वो क्यों लाया जाता है, क्योंकि उसकी ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए उसको लाया जाता है। ठीक उसी प्रकार से ये इको tourism की भी ज़रूरत पड़ी। क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी, क्योंकि देखो अभी के टाइम पे अगर देखा जाए तो पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, पॉल्यूशन भी बढ़ रहा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, है ना, जिसकी वजह से मतलब जो हमारा एनवायरनमेंट है प्यारे बच्चों वो धीरे-धीरे करके खराब होते जा रहा है। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी था ये इको tourism लेकर के आना, जिससे लोगों को एनवायरनमेंट का, हमारे जो वातावरण है उसका महत्व लोगों को पता चल पाए, है ना। और लोग क्या करें, इधर उधर कचरा ना फेंके, अ, जो पेड़ है उसको नुकसान ना नुकसान ना पहुँचाए, एनिमल्स को बिना मतलब का कुछ भी ऐसे मतलब उनको मारे नहीं, है ना। इसका महत्व अगर लोगों को पता रहेगा तभी तो वो लोग क्या करेंगे, एनवायरनमेंट की रक्षा करेंगे, ओके। तो इन्हीं सारी चीज़ों के लिए जो इको tourism का कॉन्सेप्ट है ना ये डेवलप हुआ, ठीक है। तो आइए हम देखते हैं। देखो this concept came into light when it was realised that due to increasing population, pollution and urbanisation environment is degrading, okay. It is an eco friendly type of tourism. ये कौन से टाइप का tourism है, तो ये इको फ्रेंडली टाइप का tourism है। तो आपसे, अ, मतलब फिलिप्स में पूछा जा सकता है कि इको फ्रेंडली टाइप का tourism क्या है, तो आप बताइएगा इको tourism, ठीक है।
And if tourism is developed by considering, considering that while touring a place the environment should not be degraded or damaged by tourist, then it is called eco tourism. यानी इको tourism में क्या किया जाता है, जो टूरिस्ट होते हैं ना उनके द्वारा जो एनवायरनमेंट है उसको हानि ना पहुंचे इसका ध्यान रखा जाता है, मतलब उसको कोई नुकसान ना पहुंचाए, ठीक है। देखिएगा इसमें, इसमें कौन कौन सी सावधानियां रखी जाती है आप समझिएगा। जैसे कि throwing litter at tourist site, मतलब क्या करना है, not throwing, not throwing का मतलब क्या, नहीं फेंकना है, कूड़ा कचरा जो है वो टूरिस्ट प्लेस पे नहीं फेंकना है, ठीक है। फिर जो नॉइज पॉल्यूशन है उसको अवॉइड करना, not hurting trees, trees को नुकसान ना पहुंचाना, and birds and animals in the forest, ठीक है, उनको भी परेशान ना करना, उनको भी नुकसान ना, ना पहुंचाना, ये किसमें आता है, ये हमारा इको tourism में आता है, ठीक है। समझ में आया? तो इको tourism आप लिख लोगे ना अच्छे से। चलो अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे एग्रो tourism की। Now what is agro tourism? तो एग्रो tourism क्या होता है मैं आपको बताती हूँ। ये भी कॉन्सेप्ट जो है, ठीक है, इसको भी क्यों डेवलप किया गया। जैसे मान लीजिए जो शहर में रहने वाले लोग हैं, है ना, जो कभी गांव गए नहीं, उनके मन में कहीं ना कहीं तो आता होगा कि हमें गांव का जो रहन सहन है उसको देखना चाहिए, गांव के किसान लोग कैसे काम करते हैं, कैसे रहते हैं, ये सब कुछ देखना चाहिए। तो इसी वजह से वहाँ के लोग गाँव वगैरह में क्या करते थे, जाते थे, ठीक है। तो इसी वजह से ये वाला जो कॉन्सेप्ट है एग्रो tourism का ये आया, जिसमें क्या किया जाता है ना, मतलब एग्रीकल्चर की जो सारी चीज़ें हैं, उनके कस्टम्स हैं, ट्रेडिशंस हैं, उनको एक जगह पे, ठीक है, एक पर्टिकुलर रीजन में डेवलप किया जाता है, जिसको देखने के लिए दूर दूर से, शहर से, ठीक है, दूर दूर के लोग वहां पर आते हैं। और इस प्रकार से ये जो एग्रो tourism का कॉन्सेप्ट है इसको डेवलप किया गया, ठीक है। तो आइए हम इसको समझते हैं। देखिए, Besides this, recently the concept of agrotourism has arisen, which is a pollution free location away from the city. मतलब जो pollution free जगह होती है सिटी से दूर, वहां पर इस चीज को डेवलप किया जाता है। जो भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज है ना वो वहां पे की जाती हैं, ठीक है, ताकि लोगों को, मतलब जो भी टूरिस्ट आ रहे हैं उनको एग्रीकल्चरल लाइफ जो है वो पता चल पाए, ठीक है, उसकी झलक दिखाई जा सके, इसलिए इस चीज़ को डेवलप किया जाता है। Tourist are attracted towards at this and this is called agro tourism, ठीक है। फॉर अ चेंज फ्रॉम, अच्छा क्यों करते वो, मतलब क्यों अर्बन लोग यानी जो शहर के लोग हैं वो जाते हैं गांव में, तो देखिए for a change from the urban life tourist live on the farm and accept the hospitality of the farmers on payment in agro tourism. यानी वो क्यों जाते हैं, तो देखो बच्चों वो इसलिए जाते हैं क्योंकि उनको, जैसे हम कहीं जा रहे हैं किसी भी एक पर्टिकुलर प्लेस पे, तो हम अपने इंजॉयमेंट के लिए जाते हैं, वहाँ की चीज़ों को देखने के लिए जाते हैं। ठीक उसी प्रकार से शहरों से लोग जो है वो एग्रो tourism के लिए जाते हैं ताकि वो जो एग्रीकल्चरल ट्रेडिशन है उसको समझ सके, ठीक है। तो देखिए वो लोग जाते हैं और फिर क्या करते हैं, वहाँ पे रहते हैं और जो ये फार्मर्स होते हैं, जो वहाँ के लोग होते हैं, ठीक है, उनसे वो आतिथ्य स्वीकार करते हैं। हॉस्पिटलिटी का मतलब क्या हुआ, आतिथ्य स्वीकार करना, और फिर उसके लिए वो पैसे भी देते हैं, ठीक है।
एंड uh, कहाँ कहाँ पर ये महाराष्ट्र में अगर देखा जाए तो कहाँ कहाँ पर ये जनरली देखा जाता है तो Pune and Kolhapur district of Maharashtra number of agro tourism centres have been developed ठीक है? चलो भाई तो हमने यहाँ पे एग्रो tourism की भी बात कर ली। अब हम यहाँ पे बात करने वाले एक नए type of tourism which is cinema tourism अच्छा सिनेमा tourism भी होता है क्या? बच्चों, बिल्कुल सिनेमा सिनेमा tourism मतलब वही फ़िल्म tourism की बात की जा रही है। ठीक है, इसमें हम क्या करते हैं ना जैसे देखो, अब ये क्यों डेवलप हुआ मैं आपको बताती हूँ, यानी कैसे, ये कॉन्सेप्ट कैसे आया, क्योंकि जब तक किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तब तक उसको डेवलप नहीं किया जाएगा, है ना? तो देखो, जैसे जहाँ पे फ़िल्मों की शूटिंग होती है, अब लोगों के मन में ये तो उत्कंठा आती ही होगी कि हमें देखना चाहिए कि फ़िल्मों की शूटिंग कहाँ पर होती है, ये जो हम फ़िल्म में इतनी सही सही चीज़ें देख पाते हैं मतलब ऐसा लगता है सब कुछ असली हो तो क्या सही में ही असली होता है? है ना? तो इसीलिए लोग क्या लोग क्या करते थे? मतलब क्या अट्रैक्ट हुए जहाँ पे शूटिंग हो रही है उस प्लेस को देखने के लिए, है ना? तो वहाँ पे आने लगे और इस वजह से ये जो एग्रो ये फ़िल्म tourism है ना, इसको डेवलप किया गया, यानी उस प्लेस को टूरिस्ट प्लेस ही बना दिया गया कि वहाँ पे लोग आए और आकर के देखें और फिर उसके बाद इसका आनंद उठाएँ, ठीक है? तो इस प्रकार से ये जो फ़िल्म tourism है, ये कॉन्सेप्ट आया है, ठीक। यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पर अब क्योंकि यहाँ पे टूरिस्ट लोग जाएँगे तो वहाँ की सर्विसेज़ का यूज़ करेंगे। जैसे फ़िल्म सिटी जो है ना ये छोटी मोटी होती नहीं, काफ़ी बड़ी होती है। जैसे हम फ़िल्मों में देखते हैं इतनी बड़ी बड़ी सिटी होती है, वैसे होती है, ठीक है? तो अब वहाँ पर अगर आप देखना चाहते हो सारी चीज़ों को तो इसके लिए आपको कोई गाइड चाहिए होगा जो हर चीज़ आपको दिखाएगा कि ये चीज़ यहाँ पर है, ये चीज़ यहाँ पर है, इस प्रकार से, समझ में आ रहा है? तो आप क्या करोगे, जब आप वहाँ पे देखोगे तो या तो आप किसी बस में बैठोगे या फिर किसी गाड़ी में बैठ करके ट्रैवल करोगे तो उसका पैसा आपको देना पड़ेगा, ठीक है? तो इस प्रकार से वहाँ भी इनकम मतलब वहाँ पर भी तो इनकम का स्रोत है ना tourism की वजह से, ठीक है? तो इसको डेवलप किया गया है, ये होता है हमारा सिनेमा यानी कि फ़िल्म tourism, ठीक है? तो आइए हम जरा देख लेते हैं। मैंने स्टार्टिंग में सिनेमा बोला था ना, तो देखो सिनेमा बोलो या फिर वही फ़िल्म tourism, दोनों का मतलब सेम है। तो जहाँ पे film tourism is a new type of tourism, the location where the films are shot attract a crowd of tourist and hence the concept of film tourism emerge. मतलब क्या हुआ इसका कि वही जहाँ पे फ़िल्म के फ़िल्म के शॉट लिए जाते हैं ना, वो लोगों को अपनी तरफ़ आकर्षित करता है एंड that's why ये यहाँ पे कॉन्सेप्ट जो है वो आया, ठीक है। The number of amenities and facilities are provided to attract tourist to this places where film shooting takes place. For example Mumbai का फ़िल्म सिटी, रामोजी सिटी, ठीक है, Ramoji film city, film city, city नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पे हम एक और आगे देखेंगे, जैसे देखिए फ़िल्म tourism तो हमने देख लिया, अब उसके बाद जो समुद्र के अंदर का जो वर्ल्ड है, क्योंकि जैसे हम हमारे अर्थ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के जीव जंतु पेड़ पौधे हमें देखने के लिए मिलते हैं, ठीक उसी प्रकार से जो आपका सागर है ना, ओशियन, उसके नीचे भी जाओगे ना वहाँ पे अलग-अलग प्रकार के आपको जीव जंतु देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो उनको भी देखने के लिए लोग tourism पे जाते हैं, यानी कि वो समुद्र के अंदर जाते हैं और जो समुद्री जीव होते हैं वहाँ का जो पूरा वर्ल्ड होता है उसको वो देखते हैं।
ठीक है, तो इसमें हम जरा देखते हैं क्या है। तो Tarkarli in Konkan is a famous for its sea bed and the biodiversity found there. यानी देखो महाराष्ट्र में कोंकण का जो ये टरकाली है, है ना, ये फेमस है। किस लिए फेमस है? तो sea bed and the biodiversity found there, मतलब सी के अंदर जो बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है उसके लिए वो फेमस है। यहाँ पे जो टूरिस्ट लोग हैं ना वो आते हैं किसके लिए? स्नॉर्कलिंग एंड स्क्यूबा डाइविंग के लिए। यानी क्या करते हैं, स्नॉर्कलिंग का मतलब क्या होता है, जैसे समुद्र के अंदर जाते हैं ना और जा करके, देखो आप समुद्र के अंदर आप जा रहे हो तो ऐसे तो जाओगे नहीं, क्योंकि ऐसे गए तो भाई बाहर निकल ही नहीं पाओगे, क्योंकि पानी जब आपके फेफड़ों में चला जाएगा तो वो डैमेज कर देगा, ठीक है, वहीं पे लोगों की मृत्यु हो जाएगी। इसीलिए अगर आपको समुद्र के अंदर जाना है ना तो स्पेशल सावधानियां रखनी होती है, आपको ऑक्सीजन मास्क लेकर के जाना पड़ेगा या फिर एक मास्क लगा करके जाना पड़ेगा, ठीक है। तो वही हमारा snorkelling and scuba diving. Snorkelling में क्या होता है कि आपको ना एक पाइप दे देंगे, पाइप के सहारे आप क्या करते हो पानी के अंदर, मतलब ऊपरी सतह से ही आप नीचे मुंडी करके देख सकते हो। और याद रखिएगा उसके साथ साथ आपको एक मास्क भी दिया जाता है जिससे आपको सांस लेने में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। वो हमारा स्नॉर्कलिंग हो जाएगा। स्कूबा डाइविंग का मतलब क्या होता है, इसमें ना आप ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर के जाते हो और इसमें आप गहराई में जाकर के समुद्र का जो नज़ारा है उसका आनंद उठाते हो। और इसके साथ ही मतलब आपके साथ जो एक गाइड भी होने चाहिए, है ना, ऐसे ही, क्योंकि आप नए नए हो, आपको कुछ पता नहीं है, कहीं भी चले जाओगे ना, तो इसीलिए गाइड भी वहाँ पर होते हैं। तो वो होता है स्कूबा डाइविंग, स्क्यूबा डाइविंग, ठीक है। तो इसलिए भी लोग क्या करते हैं, Tourism पर जाते हैं, बराबर। चलो भाई समझ में आ गया। फिर यहाँ पे M T D, M T D C has started a scuba diving training centre of international standards at Tarkarli. और यहाँ पे कुछ नाम भी दिया है, तालुका मालवान, डिस्ट्रिक्ट सिंधुदुर्ग। चलो भाई, तो यहाँ तक बात समझ में आ गई आप सभी लोगों को। तो यहाँ पे हमने अलग-अलग जन-, अलग-अलग टाइप के जो Tourism थे उनको पूरा अच्छे से स्टडी कर लिया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखिएगा जब आप एक्सरसाइज के क्वेश्चन देखोगे ना, वहाँ पे आपको इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, ठीक है। तो आपका जो कॉन्सेप्ट है ना वो अच्छे से क्लियर होना चाहिए ताकि आप अच्छे से सारी चीज़ों के आंसर लिख पाओ, ठीक है। अब हम क्या समझने वाले हैं, अब हम समझेंगे importance of tourism development in India. Okay, India में जो Tourism डेवलपमेंट हो रहा है इसका इंपॉर्टेंस हम यहाँ पर समझेंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं और इसको भी फटाक से समझ लेते हैं और जल्दी जल्दी इस चैप्टर को हम कंप्लीट करते हैं, ठीक है। देखिए India is diverse, diverse in terms of culture and nature. अब देखो बच्चों, अब इंडिया के बारे में कुछ बातें बताई जा रही हैं। जैसे कि हम देखते हैं हमारे इंडिया में क्या है, बहुत सारी हमें डाइवर्सिटीज देखने के लिए मिलती है, है ना, कल्चर को लेकर के भी एंड नेचर को लेकर के भी, है ना। यहाँ पे देखो हमारे इंडिया में क्या होता है, अलग-अलग भाषाएं बोलने वाले लोग रहते हैं, ठीक है, अलग-अलग जाति धर्म के लोग रहते हैं, सबका अपना ट्रेडिशन है, सबका अपना कल्चर है, है ना। वो अपने तीज त्यौहार अलग तरीके से मनाते हैं, दूसरे लोग अलग तरीके से मनाते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी भी हमें कितनी ज़्यादा देखने के लिए मिलती है, यानी अलग-अलग प्रकार के जीव जंतु आप यहाँ पे देख सकते हो, एनिमल्स देख सकते हो, जो प्लांट्स होते हैं वो भी कितने टाइप्स के होते हैं। यानी हमारे देश में जो, अ, ये Tourism है ना, इसके बहुत अवसर हैं। अगर हम चाहें तो tourism में हम बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं, यानी इसको मतलब इसकी वजह से अपना जो हमारा मतलब हमारा जो इकोनॉमी है ना, इसको और हम हाई लेवल पे लेकर के जा सकते हैं tourism की वजह से, क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत सारी विविधता है, ठीक है। अगर आप फिजिकली देखोगे ना, फिजियोग्राफी के हिसाब से, जैसे देखो अगर मैं जम्मू कश्मीर की बात करूँ, अपर साइड की, जो हमारे नॉर्थ वाले साइड से, वहाँ पे आप देखिएगा वहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो कुछ अलग होता है, वहाँ पे बर्फ गिरती रहती है। इसके अलावा ठीक है, तो जिसको बर्फ का आनंद लेना है, स्केटिंग वगैरह करना है, वो वहाँ पे जा सकते हैं। इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो हमारे ये पश्चिमी साइड में, यानी कि वेस्ट वाले साइड में, आप राजस्थान वाले साइड में देखिएगा, वहाँ पे बालू ही बालू है, तो जिसको मरुस्थल देखना है, डेजर्ट देखना है, वो वहाँ पे जा सकता है ना। नॉर्थ ईस्ट साइड में जाएंगे तो वहाँ पे चाय के बागान वगैरह होते हैं, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब टूरिस्ट, टूरिस्ट मतलब टूरिस्ट लोगों के लिए घूमने के लिए, जैसे दार्जिलिंग आप लोगों ने सुना होगा, है ना। तो हमारे देश में tourism के बहुत सारे अवसर है, क्योंकि हमारे देश में क्या है, डाइवर्सिटी है, ठीक है, कदम कदम पे हमें डाइवर्सिटी देखने के लिए मिलती है, राइट। तो इन्हीं सारी चीज़ों की वजह से जो टूरिस्ट है ना, वो यहाँ पर आने के लिए आकर्षित होते हैं, ठीक है। विदेशों से लोग आते हैं राजस्थानी कल्चर को देखने के लिए, है ना, क्योंकि राजस्थानी कल्चर में मतलब उनका तो उनका कुछ अलग ही होता है, जैसे घूमर वगैरह जनरली, ठीक है, तो उसको देखने के लिए जो लोग हैं बाहर के वो आते हैं, ठीक है प्यारे बच्चों। तो यहाँ पे वही सारी बातें दी गई हैं, तो आओ जरा अभी हम टेक्स्ट बुक में पढ़ करके समझते हैं कि क्या क्या दिया गया है। Tourism has lot of potential here, मैंने बोला ना, and the richness of natural beauty in India, attractive landscapes, high mountains like the Himalayas, exquisite coastal areas attracts tourist. ठीक है, मतलब जो यहाँ पर क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पर ये जो अट्रैक्टिव लैंडस्केप्स हैं और हाई माउंटेन्स हैं जैसे कि हिमालयाज, ओके। इसके अलावा क्या है, एक्सक्विजिट कोस्टल एरियाज। एक्सक्विजिट का मतलब क्या हुआ, बहुत ही सुंदर मनोहारी जो कोस्टल एरियाज हैं। And also the diversity of Indian culture, जैसे मैंने आपको बताया सबके त्यौहार अलग-अलग है, है ना, ट्रेडिशंस, कॉस्ट्यूम्स, ओके, पहनावा भी सबका अलग है कि नहीं प्यारे बच्चों। राजस्थानी लोग, लोगों का पहनावा अलग है, वहीं अगर आप महाराष्ट्र में देखोगे तो इनका भी ट्रेडिशनली अगर, अगर कॉस्ट्यूम आप देखोगे तो वो अलग तरीके से होता है, ठीक है। इसी प्रकार से और भी देशों में है। Variety of dishes made using Indian spices, और जो हमारे इंडिया के मसाले हैं ना भाई, वो भी काफ़ी प्रसिद्ध हैं, ठीक है। अलग-अलग मसालों का यूज़ करके यहाँ पे, अ, अलग-अलग प्रकार के डिशेस बनाई जाती हैं, ठीक है। तो इसलिए हमारे देश में tourism के लिए मतलब बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक है। तो अब आओ मैं यहाँ पे बात करती हूँ इस कॉन्सेप्ट के tourism एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट। अब इन दोनों का रिलेशन बताइए, tourism की वजह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट कैसे होता है। तो बच्चों इसका आंसर जो है ये ना आप अपने मन से भी समझ सकते हो। देखो जब tourism होगा तो हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होगा, क्योंकि बाहर से लोग आएंगे, यहाँ पर आकर के रहेंगे, यहाँ के ट्रांसपोर्टेशन का यूज़ करेंगे, तो पैसा पे करेंगे ना उसके लिए। अगर वो होटल में रुक रहे हैं तो उसका पैसा देना होगा, अगर वो ट्रांसपोर्ट सिस्टम का यूज़ कर रहे हैं तो उसका भी वो पैसा देंगे। इससे क्या होगा, हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ आगे बढ़ेगी और हमारी कंट्री ही डेवलप करेगी, ठीक है। तो आइए देखते हैं। देखिए tourism development helps in the Indian economy in a great way. Restaurant, shops, transportation system, recreational recreational places etcetera develop because of tourism and directly contribute to the economy. Okay, also basic infrastructure, uh, also basic infrastructure improves and employment is generated, which is advantages to the economy indirectly. Tourism plays an important role in economic development, therefore it is said that tourism is an invisible trade. Okay, चलो समझ में आ गया ना, बहुत आसान है, आप समझ सकते हो। फिर उसके बाद tourism and environmental development. तो बच्चों tourism की वजह से एनवायरमेंटल डेवलपमेंट कैसे होता है, तो ये वाला जो पॉइंट है ना वो मैं आपको बताती हूँ, अच्छे से सुनो, ठीक है। देखो tourism की वजह से एनवायरमेंटल डेवलपमेंट कैसे होगा, देखो जब टूरिस्ट लोग यहाँ पर, मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर प्लेस है, अब यहाँ पे जो टूरिस्ट लोग हैं ना वो आ रहे हैं उस चीज़ को देखने के लिए, तो क्या किया जाएगा, इसको और अच्छा करने की कोशिश की जाएगी ना, क्योंकि जब ये अच्छा रहेगा तब और टूरिस्ट आएंगे और यहाँ का जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट है वो होगा, है ना। तो इस चीज़ को क्या करेंगे और, और इसको आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे, यानी यहाँ पर, अ, जो यातायात का सिस्टम है, इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम है, उसको यहाँ पे बढ़ाया जाएगा, ठीक है। और भी जो पेड़ पौधे वगैरह ये सब लगाए जाएंगे, इससे क्या होगा, इससे यही तो होगा कि एनवायरमेंटल डेवलपमेंट हो रहा है वहाँ का, ठीक है। समझ में आ रहा है आप सभी लोगों को? तो ये वही बात है। तो tourism is a good for environmental development to develop natural location, sanctuaries, national parks etcetera. Economic investment is made by the government for the sake of tourism industry. यानी क्या किया जाता है, देखिए tourism के लिए जैसे जो हमारे सेंचुरीज है या फिर जो नेचुरल लोकेशंस है या फिर नेशनल पार्क्स है। देखो अब ये नेचुरल लोकेशंस मतलब जो नेचुरली, अ, बहुत वेल्दी है, ठीक है, उसको देखने के लिए लोग आते हैं। जैसे अभी मैंने आपको बताया था, अ, ये शिमला का, ठीक है, वहाँ पे बर्फ़ गिरती है, वहाँ पे लोग स्केटिंग करने के लिए आते हैं। फिर उसके बाद सेंचुरीज का मतलब क्या होता है, जहाँ पर, अ, सेंचुरीज मतलब ना जहाँ पे आप बर्ड्स वगैरह एनिमल्स वो देख सकते हो। फिर नेशनल पार्क्स होते हैं, नेशनल पार्क में भी जानवर ही होते हैं, वो एक स्पेशल एरिया होता है, ठीक है, जहाँ पर ये जानवर लोग रहते हैं और वो गवर्नमेंट के अंडर में रहता है, है ना, वहाँ पे भी लोग जा सकते हैं। तो ये गवर्नमेंट क्या करती है, उसमें अपना इन्वेस्टमेंट करती है, करती है और उसको और अच्छा बनाने की कोशिश करती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, हमारा ही तो एनवायरमेंटल विकास होता है, है ना, डेवलपमेंट होता है। Because of eco friendly tourism concept, tourist places can be develop by caring for the environment. Factors like, अब देखो और भी फैक्टर्स जो है वो डेवलप होते हैं, जैसे कि रिसोर्ट हो गया, ठीक है, रिसोर्ट का मतलब आप जानते हो ना, रिसोर्ट वहाँ पे जहाँ पे हम घूमने के लिए जाते हैं। फिर उसके बाद ट्रैफिक रूट्स यानी कि वही यातायात सिस्टम मतलब ट्रांसपोर्टेशन वाला, ठीक है, ये भी क्या किया जाता है, इसको इको फ्रेंडली मैनर में डिजाइन किया जाता है, right. In this type of developmental process electricity, water are used very judiciously. The concept of recycle and reuse is also applied. Recycle और reuse का मतलब आपको पता है ना, recycle मतलब पुनः उसका क्या करना, जैसे अ, मतलब कोई चीज़ है तो उसका वापस से यूज़ करना, और रिसाइकल यानी क्या होता है कि उस चीज़ से दूसरी चीज़ बना करके उसका यूज़ करना, ठीक है। तो वो भी कॉन्सेप्ट यहाँ पर यूज़ किया जाता है। And natural environment is maintain and tourism is developed too, ठीक है। तो ये है इसका आंसर, मतलब आंसर नहीं है, ये इसका पूरा एक्सप्लेनेशन था, आप देख करके समझ सकते हो, ठीक है। जो पॉइंट है ना उसको आप अच्छे से समझ लो और फिर एग्जाम में आप इसको इजीली डिस्क्राइब करके अपने ओन वर्ड्स में लिख सकते हो, ठीक है।
फिर tourism and health. अब tourism and health का क्या रिलेशन है भाई? तो tourism and health का बच्चों ये रिलेशन है, जैसे जो बाहर के लोग हैं ना वो हमारे देश में, क्योंकि हमारे देश में योग हो गया, मतलब मेडिटेशन जो है वो यहाँ पे प्रॉपरली आप बहुत अच्छे से कर सकते हो। इसके अलावा जो आयुर्वेदिक है ना वो भी काफ़ी फेमस है, है ना, इसके लिए भी हमारा देश काफ़ी फेमस है। तो जो बाहर वाले लोग हैं जिनको आयुर्वेदिक तरीके से उपचार कराना होता है अपना, या फिर जिनको योग व्याया-, व्यायाम करना होता है, तो वो लोग यहाँ पर आते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। और, और एक और बात, जैसे मान लीजिए किसी को कुछ इलाज करवाना है, है ना, किसी को कोई गंभीर बीमारी है, तो उसके लिए भी वो हमारे देश में आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि हमारे देश में अगर देखा जाए तो दूसरे देशों से, अ, कम पैसे में ही यहाँ पर इलाज हो सक-, हो जाता है, तो इसीलिए भी यहाँ पर लोग आते हैं, ठीक है। तो आप देखते हैं कि some tourist visit India to avail the health facilities, visiting the place of tourist interest and achieving mental peace and physical strength through Indian Ayurveda, yoga, pranayama etcetera is the objective behind it. Okay, next, the medicinal and surgical treatment Indian hospitals are cost effective. यानी कि बोला ना मैंने, इंडियन हॉस्पिटल्स में जो सर्जी-, सर्जिकल ट्रीटमेंट है, सर्जिकल मतलब सर्जरी वाला, और जो मेडिसिनल और सर्जिकल ट्रीटमेंट है वो काफ़ी सस्ता होता है दूसरे देशों से अगर आप क-, कंपेयर करोगे तो, है ना। Therefore many patients from various developing countries come here for treatment. इसके लिए क्या होता है, जो भी, अ, डेवलपिंग कंट्रीज के लोग हैं वो यहाँ पर आते हैं अपना इलाज करवाने के लिए। So medical tourism develops from the facilities required by this tourist. Next, tourism, uh, tourism and social development. अब tourism and social develop-, development इसका क्या संबंध है? तो इसका संबंध है, कैसे संबंध है? जैसे देखो अभी महाराष्ट्र में अगर देखा जाए ना तो ऐसे बहुत से गांव हैं प्यारे बच्चों जिसको देखने के लिए जो टूरिस्ट है ना वो वहां पर जाते हैं। जैसे कि आनंदवन है, ठीक है, आनंदवन बाबा आमटे द्वारा, अ, ये मतलब वो बाबा आमटे काफ़ी मतलब मशहूर है, काफ़ी प्रसिद्ध है। वो, अ, क्या थे, एक समाज सेवक थे, यानी, अ, समाज की सेवा किया करते थे, ठीक है। तो उनका जो आनंदवन है वो, इसके अलावा और भी बहुत सारे जगह है जहाँ पे लोग क्या करते हैं, विजिट करते हैं फॉर tourism. ओके, देखो मैं नाम बता देती हूँ आप लोगों को, हम्म, कहाँ गया इसका नाम, नाम देखिए, मेला घाट ऑफ महाराष्ट्र। फिर उसके बाद यहाँ पे देखो आनंदवन है ना, project, uh, by the social activities Baba Amte है ना। फिर उसके बाद यहाँ पे देखो राले, अ, रालेगन सिद्धि, उसके बाद हिवरे, हिवरे बाजार, ठीक है, हिवरे बाजार है ना। It's create social consciousness and gives a flip to development there. समझ में आया? तो ये कुछ प्लेसेस हैं। तो देखो इनकी वजह से क्या होता है, tourism and social development, इस प्रकार से इनका संबंध है कि ये जो अलग-अलग गांव है वहाँ पर टूरिस्ट लोग क्या करते हैं, विजिट करते हैं, वहाँ की संस्कृति को देखते हैं, समझते हैं, समझ में आ रहा है। और गांव के लोगों का जो रहन सहन है उसको भी वो देखते हैं, समझते हैं। तो ये बात यहाँ पर हो जाती है। तो आप एक बार मैं इसको पढ़ देती हूँ फटाक से, उसके बाद फिर इस चैप्टर को हम खत्म करेंगे, ठीक है।
Some specific social programs can be accomplish through tourism, यानी tourism के थ्रू जो सोशल प्रोग्राम्स हैं उनको अकम्प्लिश मतलब क्या करना, अचीव करना, ठीक है, तो वो करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। इट फैसेट्स लाइक, फैसेट्स है वो, ठीक है, तो rural life style, tribal life and जो कल्चर, कल्चर है, ठीक है, उसको इंक्लूड करने की कोशिश की जाती है tourism में, ठीक है। And tourism gets a social dimension and uh, the neglected component of the society can be included in the development. The tribal life in Melaghat of Maharashtra and visit to model village like Anandwan, है ना, जो प्रोजेक्ट था किसका, ये सोशल एक्टिविटीज बाबा, सोशल एक्टिविटीस्ट थे, कौन थे, बाबा आमटे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे और भी गांव के नाम लिखे गए जैसे राले गान सिंधी, फिर यहाँ पे हिवरे बाजार etcetera. Creates a social consciousness and gives a flip to development there, ठीक है। एंड बस इस प्रकार से ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हुआ। There is a great potential for the development of such a type of tourism in India. In future tourism will be an important factor in the Indian economy. देखो यहाँ पे क्या बात बोली गई है कि अब इतनी सारी चीज़ें हमारे यहाँ पर है, इतना सारा डाइवर्सिटी है, तो इसके कारण हमारे पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है tourism को लेकर के, ठीक है। और देखिएगा आने वाले समय में इन फ्यूचर tourism जो है ये एक बहुत ही इकोनॉमिक, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक फैक्टर बन सकता है, यानी हमारे, हमारे आर्थिक विकास में ये काफ़ी ज़्यादा सहायक हो सकता है, ठीक है, जैसे दूसरी चीज़ें हैं, बराबर। तो यहाँ पर बच्चों आपका ये जो चैप्टर है tourism, ये होता है समाप्त, और इसके साथ ही हमने क्लास नाइन्थ का सब कुछ कंप्लीट कर लिया है। अ, देखो इसका हर एक चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हो चुका है with question answer, question answers भी हो चुके हैं। तो बस बच्चों अब आपकी जिम्मेदारी है पढ़ने की। और मैं आपको बता दूं कि क्लास टेंथ का भी जो आपका पूरा सिलेबस है geography का वो कंप्लीट हो चुका है। यस एवरीवन, क्वेश्चन आंसर और, और क्या क्वेश्चन आंसर के साथ साथ जो एक्सप्लेनेशन है वो भी हो चुका है। इसके अलावा मैं मैथमेटिक्स भी पढ़ाती हूँ, आप सभी को पता ही है, तो मैथमेटिक्स की स्टडी आप कर सकते हो हमारे channel practice, practice set by S K class से, ठीक है। ये चैनल का नाम है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लेलिस्ट में जा करके देखेंगे ना तो आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे लाइन से। ओके, मैथमेटिक्स के सारे वीडियोस, ठीक है। चलिए भाई, तो आज के लिए बस इतना ही और मिलेंगे हम लोग बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपना ध्यान रखें और अच्छे से पढ़ाई करते रहें। Bye everyone.